मुख्यमंत्री नितीश कुमार और बिहार के डिप्टिसियम तजश्वी यादब के एक एलान से केंद सड़कार जो है वो हड़क सकती है नमस्कार मैं श्वीत और आप देख रहे हैं न्यूस फोनेशन केंद सरकार की तरफ से ये बार बार कहा जा रहा है कि पूरे हिंदुस्तान में यूसी सी यानि की यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू हो जाएगी लेकिन वहीं बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने ये साफ ऐलान कर दिया है मुसल्मानों को ये आश्वासन दे दिया है कि बिहार में हर हाल में यूसी सी यानि की यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू नहीं होगी जहां एक तरफ के इन सरकार लगातार इस प्रियास में है कि पूरे हिंदुस्तान में यूसी सी लागू कर दिया जाए मुखे मंतरी निटीश कुमार ने शनिवार को कहा है कि बिहार में किसी भी कीमत पर नहीं लागू होगा समान नागरिक सहीता यानि की यूनिफॉर्म सिविल कोड मुखे मंतरी ने All Indian Muslim Personal Law Boj के एक प्रतिनीधी मंडल में इस बारे में आशवासन करते हुई कहा है कि प्रतिमंडल ने मुखे मंतरी आशवासन से निटीश कुमार से भेट की भवन निर्मान मंतरी अशोक चौधरी भी उनके साथ मौजू थे आपको बताते चलें कि बिहार के मुखे मंतरी निटीश कुमार ने शनिवार को कहा है कि बिहार में किसी भी कीमत पर नहीं लागू होगा समान नागरिक सहीता यानिक यूनिफॉर्म सिविल कोड मुखे मंतरी ने All Indian Muslim Personal Law Board के एक प्रतिनीधी मंडल को इस वारे में आशवस्त किया है All Indian Muslim Personal Law Board के प्रतिनीधी मंडल ने मुखे मंतरी से ये आगरा भी किया है कि वो अपने असर से ये प्रयास करें कि देश में भी ये लागू नहीं हो पाए अल्प संख्यक समाज के हित का ध्यान रखा जाए मुखे मंतरी नितीश कुमार ने प्रतिनीधी मंडल को ये भरोसा दिलाया है कि वो इस दिशा में प्रयास करेंगे मुखे मंतरी ने कहा है कि उनिफॉर्म सिविल कोज के संबंध में आरम से ही उनकी सपस्ट राय रही है प्रतिनीधी मंडल ने औल इंडियन मुस्लिम परसनल लौ वोज के सदस से मौलाना अवेदुल्ला असदी मौलाना अतिकर उवर रह्मान बस्तवी मौलाना बद्र एहमद और मौलाना अनीसुवर रह्मान कास्मी शामिल थे बताते चले कि हाली में दो बार सीम नितीश कुमार से मीडिया ने युनिफॉर्म सिविल कोज पर प्रतिक्रिया मांगी थी लेकिन वे सवालों को टालते हुए गये मामलो कोहीं किसी के आसपास की तारिक में विपक्ष्वी एक्ता की बैठक भी तैकी जिसको लेकर ये कयास लगाया जा रहा था कि मुख्यमंतरे इसको देखती हुए युसी सी पर प्रतिक्रिया नहीं दी है तो जहां एक तरफ मुख्यमंतरे इनितिश कुमार से बार बार ये सवाल किया जा रहा था कि केंज सरकार लगतार ये बात कह रही है किंज सरकार की तरफ से ये बाते निकल कर आ रही है कि इसके कारण राजरिती कलियारों से ये चर्चाय निकल कर आ रही थी कि शायद इस वज़े से मुख्यमंतरे इनितिश कुमार इस पर कोई अपनी प्रतिक्रिया देने से बच रहे है लेकिन भी पक्षी दल की बैठक तो पटना में हो चुकी है वही कल बीते शनीवार को मुख्यमंतरे इनितिश कुमार से जब युनिफॉर्म सिविल कोट को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने साफ साफ शब्दों में ये बात कह दी है कि वो बिहार में किसी भी हाल में युनिफॉर्म सिविल कोट लागू नहीं होने देंगे साथे साथ मुस्लिम बोट की तरफ से आगरा किया गया कि पूरे हिंदुस्तान में भी सिविल कोट जो है वो लागू ना किया जाए अलप संख्यकू के लिए अच्छा नहीं रहेगा जिस पर मुखे मंतिन तीश कुमार ने कहा है कि इस पर भी हम लगातार प्रयास कर रहे हैं और मैं हमेशा से उनिफॉर्म सिविल कोट के विरुधी रहा हूं मैंने हमेशा से उनिफॉर्म सिविल कोट को लेकर यही बात कही है कि उनिफॉर्म सिविल कोट अलप संख्यकू के लिए खास करके जो मुस्लिम भाई लोग हैं उनके लिए सही नहीं है फलाक लिस्खवर मे इतना यानिक अब्डेट्स के लिए देखते रहें न्यूस फार्डेशन